जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं वर्ष 2023 विजया एकादशी व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में, पारण समय के बारे में, व्रत पूजन महत्व के बारे में, व्रत के नियमों के बारे में, इस दिन क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और फिर सुनेंगे विजया एकादशी व्रत की कथा। आप सभी भक्तों को विजया एकादशी व्रत की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी के जीवन में लक्ष्मी नारायण की कृपा से आप सभी को सभी प्रकार के सुख और समृद्धि की प्राप्ति हो। विजया एकादशी का व्रत जो कि हर वर्ष फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि के दिन विजया एकादशी का व्रत किया जाता है। इस दिन भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु के नारायण स्वरूप का पूजन किया जाता है। एकादशी का व्रत जो कि भगवान विष्णु, भगवान श्री कृष्ण को अति प्रिय होता है। जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ एकादशी का व्रत करते हैं तो एकादशी व्रत के प्रभाव से व्यक्ति के सभी प्रकार के पापों का नाश होता है। एक वर्ष में 24 एकादशी का व्रत होता है। वहीं पे अगर अधिक मास हो तो 2/26 एकादशी का व्रत होता है। हर व्रत का अपना अपना विशेष महत्व माना गया है। इसी प्रकार से फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली विजया एकादशी व्रत का अपना विशेष महत्व माना गया है। इस व्रत के प्रभाव से व्यक्ति के सभी प्रकार के पापों का नाश होता है, दुख दारिद्र्य दूर होकर समस्त कार्यों में विजय की प्राप्ति होती है। इस व्रत को करने वाला किसी भी काम में विफलता का मुंह नहीं देखता। इस व्रत को करने वाले जो कि अविजित कार्य में भी विजयदायक है, राज दरबार में बैरियों से तथा परीक्षा आदि में सफलता प्राप्त कर धन वैभव लक्ष्मी प्राप्ति हेतु यह व्रत जो कि अनंत गुना पुण्य फलदायी माना गया है। विजया एकादशी व्रत के दिन, इस दिन जो कि भगवान लक्ष्मी नारायण की स्वर्ण, चांदी, तांबे या मिट्टी के घड़े को जल से भरकर उसमें पंच पल्लव रखकर विधि का निर्माण करके विधि पे स्थापित करके उस पे लक्ष्मी नारायण की प्रतिमा को स्थापित करके पूरे विधि विधान के साथ विजया एकादशी का व्रत करना चाहिए। दिन रात जागरण करनी चाहिए और फिर अगले दिन जाकर के व्रत का पारण करना चाहिए। जो भी एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें एकादशी व्रत के लिए जो कि दसवीं के दिन से ही व्रत में नियमों का पालन करना चाहिए। दसवीं तिथि के दिन शुद्ध और सात्विक आहार जो कि सूर्यास्त होने से पहले ही ग्रहण कर लेनी चाहिए।
उसके बाद फिर दांतों को अच्छे प्रकार से साफ करके दांत में कोई भी अन्न का रेशा ना होने पाए इस बात का ध्यान रखें। भगवान नाम का स्मरण करते हुए सोना चाहिए। दसवीं तिथि, एकादशी तिथि और द्वादशी तिथि ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए और पूर्ण निष्ठा, भक्ति भाव और श्रद्धा युक्त होकर के भगवान का पूरे विधि विधान के साथ पूजन करना चाहिए, कथा श्रवण करनी चाहिए, दिन रात्रि जागरण आदि का कार्य करना चाहिए। जहां तक हो सके भगवान नाम का स्मरण, भजन, कीर्तन करते हुए ही समय को व्यतीत करना चाहिए। अगले दिन जाकर के फिर नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर के स्नान आदि का कार्य करके शुद्ध वस्त्र धारण करके भगवान का पूजन और आरती करके फिर ब्राह्मणों को भोजन करवाना चाहिए, ब्राह्मणों को दान और दक्षिणा देनी चाहिए और फिर व्रत का पारण समय के अनुसार करना चाहिए। तो आइए पहले जानते हैं विजया एकादशी व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में। फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष विजया एकादशी तिथि प्रारंभ समय जो कि 16 फरवरी 2023 दिन गुरुवार सुबह 5:35 और एकादशी तिथि की समाप्ति जो कि रात्रि 2:52 पे 16 फरवरी को ही रात्रि में, यानी कि 17 फरवरी को तड़के में 2:52 पे एकादशी तिथि की समाप्ति है। और द्वादशी तिथि की समाप्ति जो कि 17 फरवरी 2023 दिन शुक्रवार रात्रि 11:37 पे है। यह जो समय है यह समय सनातन पंचांग के अनुसार है और वाराणसी हृषिकेश पंचांग के अनुसार जो समय है वह समय जो कि एकादशी तिथि प्रारंभ 15 फरवरी 2023 दिन बुधवार रात्रि 12:24 और एकादशी तिथि की समाप्ति 16 फरवरी 2023 दिन गुरुवार रात्रि 10:19 पे और द्वादशी तिथि की समाप्ति जो कि 17 फरवरी 2023 दिन शुक्रवार रात्रि 8:05 पे। तो जो भी वाराणसी पंचांग को मानने वाले हैं, विश्वविद्यालय पंचांग को मानने वाले हैं, इसके अनुसार एकादशी का व्रत जो कि 16 फरवरी 2023 दिन गुरुवार को किया जाएगा। और कुछ पंचांगों के अनुसार जो कि वैष्णव मत के अनुसार 17 फरवरी को भी एकादशी का व्रत किया जाएगा। 16 फरवरी को जो कि गृहस्थों के लिए एकादशी का व्रत है और 17 फरवरी को जो कि वैष्णवों के लिए है। जो भी मोक्ष के इच्छुक हैं वो सभी 17 फरवरी को एकादशी का व्रत रखेंगे और 16 फरवरी को गृहस्थों के लिए व्रत है। तो जो भी 16 फरवरी 2023 दिन गुरुवार को व्रत को धारण करेंगे वह व्रत का पारण जो कि 17 फरवरी 2023 दिन शुक्रवार को व्रत का पारण करेंगे। पारण का समय सुबह 8:01 से सुबह 9:13 तक व्रत का पारण किया जाएगा। और जो भी 17 फरवरी 2023 दिन शुक्रवार को व्रत रखेंगे वो सभी व्रत का पारण जो कि 18 फरवरी 2023 दिन शनिवार को व्रत का पारण करेंगे। पारण का समय सुबह 7:16 से सुबह 9:16 तक व्रत का पारण किया जाएगा। इस बार विजया एकादशी व्रत का पारण जो कि गोधन्या पारणम यानी कि गाय के दूध के दही से व्रत का पारण किया जाएगा। यह अगर संभव ना हो तो आप तुलसी दल और जल से भी व्रत का पारण कर सकते हैं। जो भी 17 फरवरी को व्रत रखने वाले हैं तो उनका व्रत का पारण जो कि 18 फरवरी 2023 दिन शनिवार को पारण किया जाएगा और उस दिन जो कि प्रदोष का व्रत भी है और महाशिवरात्रि का व्रत भी है, तो जो भी उस दिन व्रत को धारण करेंगे तो पहले व्रत का पारण कर लेना चाहिए, उसके बाद ही दूसरा व्रत को धारण करना चाहिए। तो उस दिन आप गाय के दूध के दही से व्रत का पारण करें, तुलसी दल और जल से व्रत का पारण करें, या चाहे तो आप फल से भी व्रत का पारण कर ले, उसके बाद ही प्रदोष का व्रत आरंभ करें या महाशिवरात्रि का जो भी व्रत धारण करने वाले हैं वो सब उन व्रतों को धारण करेंगे। अगर आप सब प्रदोष व्रत या महाशिवरात्रि व्रत के बारे में जानना चाहते हो तो उसका भी वीडियो हमारे चैनल पे अपलोडेड है या हमारे वीडियो के एंड स्क्रीन में वीडियो का लिंक दिया गया है, आप वहां से जानकारियां को प्राप्त कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं 16 फरवरी को जो सूर्योदय का समय होगा वह समय सुबह 6:32 और सूर्यास्त शाम 5:52। राहु काल का जो समय होगा वह दोपहर 1:37 से दोपहर 3:02 तक राहु काल का समय होगा। राहु काल समय के दौरान कोई भी शुभ कार्य या नया कार्य नहीं करना चाहिए, यह लाभकारी नहीं होता है। योग जो कि हर्षण योग सुबह 7:01 तक, उसके बाद वज्र योग होगा रात्रि 3:34 तक, उसके बाद फिर सिद्धि योग जो कि 17 फरवरी रात्रि 11:43 तक है। नक्षत्र जो कि मूल नक्षत्र रात्रि 10:53 तक, उसके बाद पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र जो कि 17 फरवरी रात्रि 8:29 तक। और 17 फरवरी को जो सूर्योदय का समय होगा वह समय सुबह 6:32 और सूर्यास्त शाम 5:52। राहु काल का जो समय होगा वह सुबह 10:47 से दोपहर 12:12 तक राहु काल का समय होगा। और जो भी 17 को व्रत धारण करेंगे वो 18 को व्रत का पारण करेंगे और 18 को सूर्योदय का समय सुबह 6:30 और सूर्यास्त शाम 5:53। उस दिन राहु काल का जो समय होगा वह समय सुबह 9:21 से सुबह 10:46 तक राहु काल का उस दिन समय होगा। तो राहु काल समय के दौरान कोई भी पूजन आदि का कार्य या शुभ मांगलिक कार्य नहीं करना चाहिए, यह लाभप्रद नहीं होता है। राहु काल समय छोड़ करके ही आप शुभ और मांगलिक कार्यों को कर सकते हैं। तो जो भी वाराणसी हृषिकेश पंचांग को मानने वाले हैं या विश्वविद्यालय पंचांग आदि को मानने वाले हैं, इनके अनुसार अगर आप व्रत रखते हैं तो गृहस्थों के लिए जो कि 16 फरवरी को व्रत रखा जाएगा और वैष्णव मतों के अनुसार जो भी व्रत धारण करेंगे वो सब 17 फरवरी को एकादशी का व्रत करेंगे। जो भी मोक्ष इच्छुक भक्त हैं वो 17 फरवरी को व्रत को धारण करेंगे। तो आइए अब सुनते हैं विजया एकादशी व्रत की कथा। अगर आप सब विजया एकादशी व्रत के उपलक्ष्य में ब्राह्मण दक्षिणा, अन्नदान, वस्त्र दान आदि के लिए देना चाहते हो तो आप अपनी श्रद्धा और सामर्थ्य के अनुसार हमें डिस्क्रिप्शन में जाकर के वहां से गूगल पे, फोन पे या अकाउंट नंबर के माध्यम से आप अपने श्रद्धा और सामर्थ्य के अनुसार हमें ब्राह्मण दक्षिणा प्रदान कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं विजया एकादशी व्रत की कथा। तो बोलिए प्रेम से भगवान विष्णु की जय, माता लक्ष्मी की जय, एकादशी माता की जय, भगवान श्री कृष्ण की जय, सर्वदेवी देवता की जय। विजया एकादशी व्रत कथा के अनुसार बहुत समय पहले की बात है कि एक बार युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि हे प्रभु, आप कृपा करके फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या नाम है, व्रत का विधान और महात्म्य एवं पुण्य फल का वर्णन कीजिए, मेरी सुनने की बड़ी इच्छा है। महाराज युधिष्ठिर के ऐसे वचन को सुनकर भगवान श्री कृष्ण बोले कि हे राजा, इस एकादशी का नाम विजया है और यह निसंदेह विजय को देने वाली है। जो प्रश्न आज तुमने मुझसे किया है, यही प्रश्न इससे अनेक काल पूर्व नारद जी ने ब्रह्मा जी से किया था। तब उन्होंने कृपा करके जो अनुपम चरित्र नारद जी को सुनाया था, वही मैं तुम्हें सुना रहा हूँ। भगवान श्री राम 14 वर्ष के लिए वनवास की आज्ञा शिरोधार्य कर वन में जाकर गोदावरी के किनारे पंचवटी में निवास किए। तपस्विनी सीता वहीं से रावण के द्वारा हरी गई, जिससे वह अत्यंत ही व्याकुल एवं व्यथित हुए। भगवती सीता के वियोग अग्नि में जलते हुए भगवान श्री राम उनको खोजने लगे। आगे कुछ दूर चलने पर उन्हें मरणासन्न अवस्था में गिद्धराज जटायु मिले। उन्होंने अपने आहत होने का समुचित वृतांत सुनाकर अपने अहलौकिक लीला समाप्त की। आगे चलकर रामचंद्र जी ने कबंध का वध किया और सुग्रीव से मित्रता की। भक्त शिरोमणि केसरी नंदन हनुमान जी ने लंका जाकर भगवती सीता का पता लगाया। रावण को भगवान रामचंद्र का अनुपम तेज दिखाकर लंका को जलाया और सीता जी की खबर लाकर भगवान रामचंद्र को सुनाया। तब भगवान रामचंद्र ने सुग्रीव की सलाह से बानर और भालुओं की सेना ले लंका पर चढ़ाई की, मगर वहां पर सागर की महानता और अगाधता को देखकर चकरा गए और लक्ष्मण से कहा कि हे भाई, यह सागर तो अत्यंत ही अगम और अगाध दिखाई पड़ता है।
इसको किस प्रकार पार करना होगा? यह विशाल वानरी सेना लंका में किस प्रकार पहुंचेगी? कोई युक्ति तुम ही बताओ। बड़े भाई के ऐसे वाक्य को सुनकर विचारवान लक्ष्मण ने कहा कि हे प्रभु, हे भैया, आप स्वयं आदि पुरुष परमेश्वर हैं। यद्यपि आपसे कोई बात छिपी नहीं है, तथापि आप लोक लीला कर रहे हैं। आप तो जानते ही हैं कि यहाँ समीप में ही महर्षि दालभ्य जी का आश्रम है। वह महामुनि अत्यंत ही ज्ञानी और बुद्धिमान है। यदि आप उनके पास जाकर यह प्रश्न करें तो वह अवश्य ही कोई उपाय बतलाएंगे। लक्ष्मण जी की ऐसे बातें रामचंद्र जी को ठीक जची और वे दालभ्य ऋषि के पास जाकर उन्हें प्रणाम किया। महर्षि ने आशीर्वाद देकर उन्हें आदर पूर्वक आसन दिया और फिर आने का कारण पूछा। उत्तर में रामचंद्र जी ने अपना अभिप्राय महर्षि से कह सुनाया। तब महर्षि ने कहा कि हे रघुकुल भूषण, आप फाल्गुन कृष्ण एकादशी, जिसका नाम विजया है, आप उसका व्रत कीजिए। आपका मनोरथ अवश्य ही पूर्ण होगा और लंका में आपकी विजय होगी। उस व्रत की विधि मैं आपसे कहता हूँ, सो सुनिए। दसवीं के दिन सोना, चांदी, तांबा अथवा मिट्टी का एक घड़ा लेकर कलश स्थापित करें। उसमें जल एवं आम के पल्लव छोड़कर वेदिका पर रखे। इसके आसपास सप्तधान्य और उसके ऊपर जौ रखकर नारायण की प्रतिमा को स्थापित करें। एकादशी के दिन स्नान इत्यादि से शुद्ध हो धूप, दीप एवं नैवेद्य द्वारा विधिवत भगवान का पूजन करे। उस दिन दिन भर उस कुंभ के सामने बैठकर भगवान का ध्यान करे और रात में भी ध्यान करते हुए जागरण करे। द्वादशी के भोर में कलश को नदी या सरोवर के तट पर ले जाकर उसका विधिवत पूजन कर उसे ब्राह्मण को दान कर दे। इस प्रकार व्रत को करने से आपके सभी मनोरथ सिद्ध होंगे। दालभ्य ऋषि के ऐसे वचन को सुनकर भगवान राम ने सेना सहित व्रत को धारण कर लंका पर विजय प्राप्त की। हे राजन, जिस प्रकार भगवान राम ने लंका पर विजय प्राप्त की, उसी प्रकार सभी कोई इस विजया एकादशी का व्रत करके अपनी मनोकामना को सिद्ध कर सकता है। अतएव विजया एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। इसके महात्म्य को कहने एवं सुनने दोनों से ही अनेकों पापों का नाश होकर वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त होता है।
इस प्रकार से फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष विजया एकादशी की कथा पूर्ण हुई। तो बोलिए प्रेम से भगवान विष्णु की जय, माता लक्ष्मी की जय, भगवान श्री कृष्ण की जय, एकादशी माता की जय, सर्वदेवी देवता की जय। जो भी एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें एकादशी व्रत के दौरान जो कि नियमों का पालन करना चाहिए। एकादशी व्रत के दौरान जो कि व्रती को किसी के ऊपर क्रोध नहीं करनी चाहिए, अपने मन में किसी के प्रति ईर्ष्या या द्वेष का भाव नहीं लाना चाहिए, ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए और पूर्ण श्रद्धा भक्ति भाव के साथ व्रत को धारण करके व्रत को करना चाहिए। मन में अगर व्रत के लिए अश्रद्धा हो, अविश्वास हो तो उस व्रत को धारण नहीं करनी चाहिए, नहीं तो वह व्रत निष्फल ही माना जाता है। इस प्रकार से पूर्ण श्रद्धा के साथ ही व्रत को धारण कर भगवान का पूरे विधि विधान के साथ पूजन करना चाहिए। इससे व्यक्ति के सभी प्रकार के पापों का नाश होता है। जो भी एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें एकादशी व्रत के दिन जो कि दिन रात्रि उपवास रहते हुए इस व्रत को धारण करना चाहिए। जो उपवास नहीं रह पाते हैं, जिनका स्वास्थ्य सही ना हो, वो एक समय फलाहार का सेवन करे और एकादशी के व्रत में जो कि चावल ग्रहण नहीं करनी चाहिए। एकादशी के दिन चावल ग्रहण करने से कहा जाता है कि रेंगने वाले जीवों के रूप में जन्म लेना पड़ता है। एकादशी के दिन चावल ग्रहण करना जो कि पाप का भागीदारी माना जाता है। इस कारण से एकादशी के दिन चावल ग्रहण नहीं करनी चाहिए और तामसिक वस्तुओं का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और पूर्ण निष्ठा भक्ति भाव के साथ लक्ष्मी नारायण का पूजन करना चाहिए, भगवान श्री कृष्ण का पूजन करना चाहिए, कथा श्रवण करनी चाहिए, भगवान की आरती करनी चाहिए। इस प्रकार से जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ व्रत को धारण कर व्रत में नियमों का पालन करते हैं उनके सभी प्रकार के पापों का नाश होता है और जब व्यक्ति के पाप और ताप नष्ट होते हैं तभी उनके पुण्यों का उदय हो पाता है, उसके बाद ही सांसारिक सुखों की प्राप्ति हो पाती है। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सुखी रहे और स्वस्थ रहे। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।